So what should be your team size, या फिर आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको आपकी टीम में कितने लोग रिक्रूट करने चाहिए। A very important and interesting question, right? आइए देखते हैं इस वीडियो में। हाय, मेरा नाम है रवि और अगर आप पहली बार आए हो इस चैनल पे तो आपको बता दूं कि Agents Recruitment .com के इस चैनल पे हम ऐसी ही कई सारी Mass Recruitment एक्टिविटीज़ के बारे में बात करते हैं जिससे ज़्यादा और बेहतर Agents रिक्रूट हो। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि एजेंट्स को रिक्रूट करने के ऐसे कई सारे यूनिक और प्रोडक्टिव तरीकों के बारे में हम बात करते हैं इस चैनल पे। तो हम बात कर रहे थे कि कितने एजेंट्स मुझे अपनी टीम में रिक्रूट करने चाहिए। बिलीव मी, ये जो सवाल है ना, इंश्योरेंस इंडस्ट्री में कई सारे ऐसे मैनेजर्स हैं जो मुझे ऑलमोस्ट हर रोज पूछते हैं। सबको ये तो पता है कि अपने को अपनी टीम में एजेंट्स को रिक्रूट करना चाहिए, हाँ, जितने ज्यादा एजेंट्स हो उतना ज्यादा अच्छा, लेकिन उसका कुछ तो डेफिनेशन होगा ना, कितने एजेंट्स मुझे रिक्वायर्ड है, कितने एजेंट्स मुझे अपनी टीम में रिक्रूट करने चाहिए। एंड बिलीव मी, इस सवाल का किसी के पास लॉजिकल आंसर नहीं है कि आपका अगर टारगेट ये है भाई तो आपको इतने मिनिमम लोगों की जरूरत है आपके टीम में। तो आइए इस सवाल को समझने के लिए थोड़ा सा कैलकुलेशन करते हैं और ये समझने की कोशिश करते हैं कि अगर आपका ईयरली टारगेट 50 लाख का है ऑन एन एवरेज, तो आपको आपकी टीम में कितने एजेंट्स को रिक्रूट करने की जरूरत है, राइट? तो ये कैलकुलेशन करने के लिए हमें थोड़ा सा एक्सेल एक्सेल खेलना पड़ेगा, राइट? तो चलिए एक्सेल शीट पे जाते हैं और समझने की कोशिश करते हैं इस कैलकुलेशन को। सबसे पहले मान लीजिए आपका जो ईयरली टारगेट है वो है पचास लाख रुपए, ठीक है, आपको एक साल में पचास लाख रुपए का बिजनेस करना है और मान के चलते हैं कि आपका एवरेज टिकट साइज जो है वो है तीस हजार रुपए, यानी आप जितना भी बिजनेस करते हो, जितना भी सेल करते हो, उसका एवरेज टिकट साइज तीस हजार मान के चलते हैं। Fair enough, yes. और उसके बाद हम ये भी मानते हैं कि आपका एक एजेंट एक महीने में कितना बिजनेस करता है। तो कई बार मैं सोचता हूं कि you know एक महीने में अगर एक पॉलिसी ले मान के चले तो वो ठीक ठाक रहेगा, लेकिन कई you know managers मुझे बोलते हैं कि सर ऐसा भी होता है कि कई बार हमारे एजेंट्स है ना जीरो पे जाते हैं, पूरा महीना जीरो बिजनेस होता है उनका। तो <laughs> इसीलिए पॉइंट फाइव लेके चलता हूं, एकदम minimum average, yes. So you know आपका एजेंट मान लीजिए दो महीने में एक पॉलिसी कर रहा है, साल के छह पॉलिसीज कर रहा है, बारह महीनों में छह पॉलिसीज कर रहा है। This is an average that we are taking, ठीक है। सो, इसलिए यहां पर मैंने लिखा हुआ है पॉइंट फाइव। ऑलराइट, आपका एक एजेंट एक महीने में पॉइंट फाइव पॉलिसीज करता है। तो उसके हिसाब से आपके एक एजेंट का मंथली बिजनेस कितना हुआ वो जानना है हमें। तो one agent total per month business average ticket size को पकड़ते हुए इनटू One agent sale per month in rupees आता है पंद्रह हज़ार रुपये। एक महीने में आपका एजेंट जो है पंद्रह हज़ार रुपये का बिजनेस करेगा। तो उस एक एजेंट का ईयरली बिजनेस कितना हुआ? अठारह हज़ार रुपये। यस। तो आपका टारगेट अगर 50 लाख रुपए है तो आपको कितने एजेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी ऑन एन एवरेज इस 50 लाख के बिजनेस को एक साल में कंप्लीट करने के लिए? तो उसका आंसर आता है 28। आपको 28 एजेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी you know 50 लाख का बिजनेस करने के लिए, अगर ये आपका एवरेज होता है। Like average ticket size thirty thirty you know तीस हज़ार है, आपका जो एवरेज सेल पर मंथ एक एजेंट जो करता है वो पॉइंट फाइव है। अगर ये फिगर्स मान के चलते हैं आपको 28 एजेंट्स की ज़रूरत है, राइट। लेकिन ये ज़रूरी तो नहीं है कि हर एक एजेंट you know जो है वो प्रोड्यूस करेगा हर महीने में, you know हर दो महीने में एक पॉलिसी देगा। हो सकता है you know आपकी टीम में नेगेटिव हो जाए एजेंट्स, इनएक्टिव हो जाते हैं, क्योंकि इंश्योरेंस इंडस्ट्री का एवरेज तो आपको पता है ना कि 80% टीम जो होती है अपनी इनएक्टिव होती है और 20% ही टीम काम करती है। ये ज़्यादातर इंडस्ट्री में ये एवरेज है। अनफॉर्चुनेट है लेकिन क्या कर सकते हैं, यही एवरेज है। इसलिए हमें बफर एजेंट्स की ज़रूरत है, राइट। यानी अगर हमारी जो एग्जिस्टिंग टीम है 28 अगर हमने रिक्रूट किए और सबने प्रोड्यूस नहीं किया, सबने बिजनेस अगर जनरेट नहीं किया, तो फिर हमारा ये जो कैलकुलेशन है वो डामाडोल हो सकता है। इसलिए हमें हमारी टीम में बफर एजेंट्स को भी रखना चाहिए। तो कितने बफर एजेंट्स को रिक्रूट करना चाहिए? मेरे हिसाब से आपको जितना रिक्वायरमेंट है ना, जितने एजेंट्स की रिक्वायरमेंट है उतने ही एजेंट्स आपके बफर में होने चाहिए। यानी अगर आपका रिक्वायरमेंट है 28 एक साल में तो आपको 28 और रिक्रूट करने चाहिए, सो that आपका जो टारगेट है वो श्योर शॉट आप अचीव कर लोगे, है ना। इसलिए हम मान के चलते हैं बफर एजेंट्स जो हमारी टीम में है दैट इज 28, हम और 28 रिक्रूट करते हैं तो टोटल रिक्वायर्ड एजेंट जो है आपको एक्चुअली दैट इज 56। तो पूरे साल में अगर आपको 50 लाख का बिजनेस करना है तो 56 एजेंट्स अगर आपके पास होंगे टीम में तो आप अपना 50 लाख का बिजनेस जो है वो काफी आराम से कर पाओगे। लेकिन इंश्योरेंस इंडस्ट्री में ऐसे कई सारे लोग हैं जो पूरे साल में 10, 12, 15 एजेंट्स रिक्रूट कर पाते, उससे ज्यादा कर ही नहीं पाते, राइट। तो 50 प्लस एजेंट्स को रिक्रूट करने की बात तो बहुत बड़ी लगती है। तो ऐसे टाइम पे क्या किया जाए? ऐसे टाइम पे अपना जो recruitment स्ट्रैटेजी है ना वो हमें चेंज करना चाहिए। जी हाँ, इंश्योरेंस इंडस्ट्री में ज़्यादातर हम क्या करते हैं, वन टू वन recruitment करते हैं, जो हमें कंपनी में से सिखाया गया है कि एक एक करके लोगों के घर पे जाओ, उनके ऑफिस पे जाओ, उनको you know appointment generate करो फोन करके पहले उनकी, राइट सर क्या आप संडे को मिल सकते हो, सर सैटरडे को मिल सकते हो, वगैरह वगैरह, अपॉइंटमेंट जनरेट करते हैं पहले हम। उसके बाद क्या करते हैं, अगर वो अपॉइंटमेंट दे देता है तो हम उसको अपॉइंटमेंट पे जाते हैं, मिलते हैं, फॉलोअप्स करते रहते हैं। फॉलोअप्स का सिलसिला छः महीने सात महीने तक चलता रहता है कई लोगों का, राइट। और उसके बाद हजार लोगों को जब मिलते हैं ना, तब जाके हमारी टीम में मुश्किल से दस लोग रिक्रूट होते हैं। तो इसीलिए कई लोग इंश्योरेंस इंडस्ट्री में Mass recruitment strategies को इंप्लीमेंट करने लगे हैं। जी हाँ, Mass Recruitment Strategies ऐसी कुछ स्ट्रैटेजीज होती है जिनको अगर आपने आपके लोकल एरिया में इंप्लीमेंट किया ना तो आप बल्क में एजेंट्स को रिक्रूट कर सकते हो। ये स्ट्रैटेजीज कैसी होती है और इनको इंप्लीमेंट कैसे किया जाता है, अगर ये आपको सीखना है तो आपको मेरा Online Training Program जरूर अटेंड करना चाहिए, जिसका नाम है How To Mass Recruit Agents। जी हाँ, ये जो Training Program है सिर्फ चार दिन का Training Program है, एक मार्च से लेके चार मार्च तक चलने वाला है। हर रोज दोपहर को सिर्फ एक घंटा यानी दो से लेके तीन। इस Training Program को अटेंड करने के बाद आपको जिंदगी में कभी भी किसी को कन्विंस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जी हाँ, इस Training Program में मैं इन्फ्लुएंसिंग टेक्निक सिखाने वाला हूं। इन्फ्लुएंसिंग टेक्निक ऐसी कुछ टेक्निक्स होती है जिसमें आप लोगों को ग्रुप में, बल्क में इन्फ्लुएंस कर सकते हो और अपनी टीम में रिक्रूट कर सकते हो। इस Training Program में रजिस्टर करने के लिए बहुत ही कम दिन बचे हुए हैं, तो अगर आपको इस Training Program में रजिस्टर करना है तो आपको WhatsApp पे सिर्फ हाय और अपना नाम लिख के भेजना है। मैं सामने से सारी डिटेल्स आपको सेंड कर दूंगा रजिस्ट्रेशन लिंक के साथ। मेरा WhatsApp नंबर है nine seven one four double nine one double six one. मैं फिर से रिपीट करता हूं, nine seven one four double nine one double six one. By the way, इस Training Program की सारी डिटेल्स, इवन रजिस्ट्रेशन लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, तो आप वहां से भी क्लिक करके रजिस्टर कर सकते हो। I am sure इस Training Program में आप अपने आप को अभी ही रजिस्टर करोगे और अपनी टीम में बल्क में एजेंट्स कैसे रिक्रूट किया जाता है इसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखोगे और अपनी टीम में बेहतरीन प्रोडक्टिव एजेंट्स को रिक्रूट करोगे। अगर आपको ये दो से तीन वाला जो टाइम है ना वो कंफर्टेबल नहीं है तो डोंट वरी, हम रिकॉर्डेड वीडियोस भी प्रोवाइड करते हैं। So please register yourself now and see you in the training program.